हेलो स्टूडेंट्स, AK Info के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम एक टॉपिक लेकर आए हैं जिससे रिलेटेड दो वीडियो पहले ही पड़े हुए हैं यूट्यूब चैनल में, आप जाके देख सकते हो, जिसका नाम है नेटवर्क सेक्शन। नेटवर्क सेक्शन का हमने पूरा transmitting section, receiving section by diagram के थ्रू हमने आपको बताया। तो अब हम उस नेटवर्क सेक्शन में एक आईसी आ रही है जिसकी प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा आ रही है, तो उस आईसी के बारे में हम थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों करके दिखाएंगे। ये वीडियो दो पार्ट में होने वाला है, पहला वीडियो थ्योरेटिकल और दूसरा प्रैक्टिकल। तो फर्स्ट वीडियो में हम पहले उस आईसी का सर्किट समझाएंगे, लेआउट दिखाएंगे और सेकंड वीडियो में किन-किन मॉडलों में लगी है, उनका क्या नंबर है, पार्ट नंबर, मार्केट में वो किस नाम से मिलेगी, उन बॉलों में कैसे कनेक्शन होता है, कितना वोल्टेज आता है, सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। इस आईसी का नाम है एपीटी आईसी। ये आईसी लगभग एंड्रॉइड फ़ोनों में आ रही है। पहले क्या होता था कि टू जी थ्री जी फ़ोनों में सिर्फ टू जी और थ्री जी की पीए लग के आती थी, वो सिग्नल को एम्पलीफाई करती थी और काम हो जाता था और सीधे बैटरी से वोल्टेज ले लिया करती थी। उसके बाद आया four G I C, four G P A, तो वो स्पेशली फोर जी के बैंडों के लिए थी, एल टी वोल्टी के लिए। वो सीधे बैटरी से सप्लाई लेती थी या वी पी एच लेती है और वो सिग्नल को एम्पलीफाई कर देती है। अब क्या हुआ, फोर जी के इतने सारे बैंड आने के कारण वो सप्लाई बैटरी से ना लेके उस सिग्नल को कम ज़्यादा करने के लिए, मैनेज करने के लिए एक अलग से आईसी लग के आने लगी। उसका नाम है एवरेज पिक टाइम, यानी जिस समय पे सिग्नल बनना चाहिए उस समय वो वोल्टेज बना के उसको देती है, एवरेज पिक टाइम। अब क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल कभी सिग्नल कम है कभी ज़्यादा है, तो ये वोल्टेज दे के उस सिग्नल को मैनेज करती है। तो हम देख लेते हैं कि ये कैसे काम करती है बाई सर्किट। तो आइए सर्किट में जानते हैं कि उसका कनेक्शन कैसे होता है, उस आईसी को काम करने के लिए वोल्टेज कहाँ से मिलते हैं, वो एम्पियर कितना बनाती है और फिर फोर जी को देती है और फोर जी के अंदर किन किन बैंडों के लिए वहां से सप्लाई जाती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये हमने एक मॉडल ओपन कर रखा है, Redmi 5 Plus का डायग्राम है। ये देखिए टोटल इसका पार्ट नंबर जो है लेआउट में ये यू उनतीस सौ के नाम से मिलेगी। ये टोटल 15 बॉल्स की है। तो इस आईसी को काम करने के लिए एक तो सीपीयू से ऑर्डर चाहिए, दूसरा वोल्टेज चाहिए। तो हम देखते हैं कि सीपीयू से ऑर्डर की कौन सी लाइनें हैं, जो कि सभी को पता है क्लॉक और डेटा आता है। जो भी दुकान वाले हैं, टेक्नीशियंस, वो क्या करते हैं कि सीधे सीपीयू को चेंज करते हैं या फ्लैश आईसी को चेंज करते हैं या इस आईसी को चेंज करते हैं या किसी भी सेक्शन की आईसी को चेंज करते हैं, जबकि उन्हें क्लॉक और डेटा की लाइन सबसे पहले देखनी होती है सीपीयू को चेंज करने से पहले। तो ये सीपीयू से क्लॉक की लाइन आती है जिसमें एक पैरेलल कैपेसिटर लगा है बॉल नंबर 4 में।
इसके बाद पिन नंबर तीन डेटा की लाइन है जिससे सिग्नल आना जाना होता है सीपीयू से। तो ये दोनों ही लाइनें सीपीयू से कनेक्ट होती हैं। हम एक आपको दिखा देते हैं, ये देखिए सीपीयू की बीजी सेवनटीन बॉल से ये क्लॉक आया हुआ है। इसी के जस्ट नीचे डेटा की लाइन है बीई सेवनटीन बॉल से। तो ये क्लॉक डेटा पता चल गया कि सीपीयू से कनेक्ट है, यानी इस आईसी को सिग्नल देती है क्लॉक लाइन, और डेटा मतलब इस आईसी और सीपीयू के बीच में जो भी इनपुट आउटपुट का प्रोसेस है वो इस लाइन के थ्रू होता है, ball number three. Eight number ball ground है, एक और दो नंबर बॉल नो कनेक्शन है। बाकी इस आईसी को काम करने के लिए वोल्टेज मिला है वीपीएच। वीपीएच वोल्टेज जो आ रहा है वो जीरो ओम का रजिस्टर लगाकर बॉल नंबर थर्टीन में मिल रहा है। ये वोल्टेज कहाँ से आ रहा है वो भी हम आपको दिखा देते हैं। ये वोल्टेज इन इन पेज नंबर पे है, यानी कई जगह ये वोल्टेज जाता है, लेकिन निकला किस आईसी से वो देखते हैं। तो देखिए P M I eight nine five two, ये P M I secondary power IC कह लीजिए इसको, या पावर मैनेजमेंट इंटरफेस कह लीजिए, या फिर इसको आप चार्जिंग आईसी भी कह सकते हो। तो इसी के अंदर डीसी टू डीसी आईसी है जिससे ये बक कॉइल लगा के वीपीएच निकला हुआ है और बहुत सारे सेक्शनों में जाता है, बहुत सारे सेक्शनों में। तो ये वीपीएच सप्लाई आई है पीएमआई से, इसमें एक पैरेलल कैपेसिटर लगा हुआ है और यही सप्लाई किसमें आई है, बॉल नंबर पंद्रह में। और ये सप्लाई आते समय दस माइक्रोफैरेड का एक कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे। वोल्टेज यहाँ पे एक एनसी कैपेसिटर लगा हुआ है, यानी बोर्ड में यहाँ पे दो पॉइंट दिखेंगे जो कि कैपेसिटर के हैं, सीरीज कैपेसिटर के, और यहाँ पे एक बक कॉइल लगी हुई है। देखिए 2.2 माइक्रो हेनरी की ये बक कॉइल लगी हुई है। ये 2016 ये मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी होती है इसकी, और 1.6 एम्पियर की है, यानी ये कितना जनरेट कर सकती है मैक्सिमम एम्पियर 1.6 एम्पियर। तो इधर से ये सीरीज कैपेसिटर के थ्रू यहाँ पर भी वोल्टेज आ रहा है, कितना, वीपीएच 3.7 से 4.2 वोल्ट।
और ये एम्पलीफाई कर रही है। क्या कर रही है? सिग्नल को एम्पलीफाई कर रही है, यानी बूस्ट बक कॉइल का एक सिरा 14 नंबर बॉल से और इसका दूसरा सिरा 9 नंबर बॉल से जुड़ा हुआ है। एक कैपेसिटर लगा हुआ है बाईपास के लिए कि जो भी एम्पियर एम्पलीफाई होगा, आई I mean mean, ये बक कॉइल और आईसी स्विचिंग करने के बाद जो भी एम्पियर बनाएंगी वो उसका फीडबैक 12 नंबर पे मिलेगा और यहाँ से आउटपुट जाती है। किसको जाती है? वीपीए एपीटी। इस सप्लाई का नाम है वीपीए एपीटी, यानी वोल्टेज पावर एम्पलीफायर। वोल्टेज का पावर एम्पलीफाई होके यहाँ से निकलता है। एक तरह से देखें तो एम्पियर बढ़ के निकलता है। तो ये कहाँ जाता है ये हम आपको दिखा देते हैं किस आईसी में। तो ये इस आईसी में जाता है यू छब्बीस सौ एक। यहाँ लिखा है लो, मीडियम, हाई पीए, यानी तीन बैंड होते हैं फोन में नेटवर्क के, low band, medium band, high band. तीनों बैंड का जो पीए है एक, उसमें ये सप्लाई जाती है। ये देखिए सप्लाई तीन जगह गई हुई है क्योंकि यहाँ पे तीन बैंड है, इसलिए तीन जगह ये सप्लाई गई हुई है। अब इसके अंदर बहुत सारे बैंड हैं, जैसे बैंड सेवन, बैंड थर्टी एट, बैंड फोर्टी, फोर्टी वन, यहाँ पे हाई बैंड भी है। तो हाई बैंड में आपका बैंड फोर्टी, थर्टी एट, फोर्टी वन आता है और लो बैंड में बैंड ट्वेंटी आता है, बैंड फाइव आता है, बैंड एट आता है, मीडियम बैंड में बैंड थ्री आता है और मीडियम बैंड में बैंड टू भी आता है, बैंड वन भी आता है और बैंड फोर भी आता है। इतने सारे मीडियम, लो बैंड और इधर हमने हाई बैंड आपको दिखाया। अब किस बैंड की क्या फ्रीक्वेंसी है वो आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हो कि बैंड वन की फ्रीक्वेंसी क्या है। किसी की नौ सौ होगी, किसी की अठारह सौ होगी, किसी की उन्नीस सौ होगी। इस आईसी का नाम है आर एफ चौवन अट्ठाईस। ये देखिए चौवन पच्चीस, इस आईसी का आर एफ चौवन पच्चीस नाम है। इसको लोग फोर जी पी ए कहते हैं, लेकिन असल में इसमें लो, मीडियम, हाई तीनों बैंड का ये पीए है, पावर एम्पलीफायर है। इसे फोर जी आई सी के नाम से जाना जाता है, फोर जी पी ए के नाम से जाना जाता है। तो इतने बैंडों को काम करने के लिए यहाँ से तीन लाइनें डिवाइड हो गई, यानी रास्ता एक है वोल्टेज बन के, एम्पियर बन के, और यहाँ से आगे पहुंचता है कहाँ तक, इन इन पिन में, अट्ठाईस नंबर में, उनतीस नंबर में और तीस नंबर पिन में ये पहुंचती है। तीनों में से जो भी लाइन कट होगी वो नेटवर्क नहीं आएंगे, उस बैंड के नेटवर्क नहीं आएंगे। तो आपने देखा होगा जियो में रनिंग की प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क रनिंग हो रहे हैं, वो चार्जिंग रनिंग नहीं होती, वो नेटवर्क रनिंग की प्रॉब्लम होती है।
दूसरी बात ये ये जो यू उनतीस सौ आई सी होती है, zero seven zero A I C, इसको बाईपास भी किया जा सकता है। इस आईसी को काम करने के लिए एक पावर आईसी से रेगुलर वोल्टेज भी आता है 1.8 वोल्ट, जो बैटरी लगाते ही तुरंत मिल जाएगा। वीपीएच भी बैटरी लगाते ही तुरंत मिल जाएगा। बट ये नेटवर्क वाले वोल्टेज, ये जो वीपीए एपीटी वोल्टेज होता है, ये वोल्टेज आपका बैटरी लगाते ही नहीं मिलेगा। ये वोल्टेज कितने आते हैं और कहाँ आते हैं ये आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकल में देखने को मिलेगा। इसको हम अभी पेंडिंग रखते हैं, जिससे कि आप प्रैक्टिकल वाला वीडियो देखकर ये सारा थ्योरी आराम से समझ सकते हो। तो आपने देखा है स्टूडेंट कि इस आईसी को वीपीएच चाहिए, 1.8 रेगुलर वोल्टेज चाहिए जो कि पावर आईसी के एलडीओ सर्किट से आ रहा है, और ये काफ़ी लंबी लाइन होती है एलडीओ 5 की, देखिए इतने पेजों में जा रही है, यानी काफ़ी इंपॉर्टेंट वोल्टेज है। एक कैपेसिटर लगा के 4.7 माइक्रोफैरेड का डेटा क्लॉक लाइन सीपीयू से आ रही है। अगर यहाँ पे एम्पियर ज़्यादा बन गया या अचानक से बातचीत बंद हो गई तो उसके लिए यहाँ G S M one two का कैपेसिटर 10 माइक्रोफैरेड का लगा के लगा हुआ है, जिससे कि वो सप्लाई को ग्राउंड किया जा सके। प्लस ये बक कॉइल दोनों तरफ से 14 और 9 नंबर बॉल से आईसी से जुड़ी हैं, जिससे कि एम्पियर आउट करें, एम्पलीफाई करके आउटपुट पावर निकालें। एक तरह से एपीटी है वीपीए यानी वोल्टेज पावर एम्पलीफायर, तो यहाँ से एम्पलीफाई होके निकलता है सप्लाई। देखिए अगर आप यहाँ बोलोगे कि वोल्टेज एम्पलीफाई होके निकलता है तो वो गलत है, क्योंकि वोल्टेज तो वीपीएच यहाँ पे आ रहा है 3.7 से 4.2 वोल्ट, और यहाँ पे जो वोल्टेज निकलता है वो वीपीएच से कम होता है, तो यहाँ एम्पियर हाई होता है, जिससे कि वो सिग्नल कंटिन्यू बनाता रहे, कहीं पर भी सिग्नल लो नहीं होने चाहिए। तो उसको कंटिन्यू रखने के लिए यहाँ से सप्लाई निकलती है, हाई एम्पियर निकलता है 1.6 एम्पियर। तो आई होप कि आपको ये सर्किट समझ में आया होगा। एक बार हम इसका लेआउट की झलक दिखा देते हैं। ये देखिए बोर्ड में कुछ इस तरह आईसी मिलने वाली है। First no connection, second no connection ball होगी, इस तरह से दिखने वाला है। इसी सर्किट को हम आपको ऑन बोर्ड पर प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से ट्रेसिंग होगी, ये ये कंपोनेंट ऐसे मिलेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू. नेक्स्ट वीडियो हम प्रैक्टिकल का लेके आते हैं जस्ट इसके बाद।